हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करते हैं हमारा जो GDS to PA lecture number 6 है, क्लोज नंबर वन ट्वेंटी nine से शुरू करते हैं। इससे पहले हमने एक सौ अट्ठाईस क्लोज नंबर तक कर लिए थे। तो आज हमारे पास जो है पहले फर्स्ट है बुक पैकेट्स कंटेनिंग पीरियोडिकल्स। पीरियोडिकल जो होती हैं पत्रिकाएं, तो ऐसे बुक पैकेट्स जिनमें पत्रिकाएं हों। तो इसमें क्या है, register with registrar of newspaper in India under press and registration of book act book act 1867। तो इसमें क्या है कि अगर हम किसी भी बुक पैकेट में कोई पत्रिका भेज रहे हैं तो वो रजिस्टर होनी चाहिए विद रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज़पेपर। जो हमारा रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज़पेपर है इंडिया का, उसके साथ वो रजिस्टर होनी चाहिए। और किस एक्ट के अंडर होनी चाहिए, press and registration of book act 1867। Next हमारे पास first and last page superscribed registered with registrar of newspaper for India under serial number. तो उस पर जो हमारा पहला और उसका फर्स्ट और आखिरी पेज होगा उस पर क्या लिखा होगा, registered with registrar of newspaper for India under. तो उसका जो भी सीरियल नंबर वगैरह होगा वो उसके पहले और आखिरी पेज पर लिखा गया होगा। Provisions of clause 122 to 127 are also applicable for book packet containing periodicals. तो हमने जो बुक पैकेट के रिलेटेड पढ़े, जो भी उसके प्रोविज़न थे या जो भी उसके प्रोहिबिशन थे या कुछ भी था, जो भी हमारे उसमें कंटेंट्स वगैरह थे, हम वो सभी सेम इसमें भी अप्लाई होते हैं, सेम इसके लिए भी हैं। नेक्स्ट हमारे पास pattern and sample packet. Pattern प्रतिरूप या फिर नमूना packet. Unpaid and insufficiently paid pattern and sample packet. तो इसमें क्या होगा, जब वो डिलीवर किए जाएंगे तो अगर अनपेड है तो डबल ऑफ पोस्टेज चार्जेस जो भी उसके बनेंगे, या इनसफिशिएंटली प्रीपेड है तो जो भी डेफिशिएंसी रह गई होगी उसके डबल चार्जेस लगेंगे। कंटेंट्स, तो हमारा जो पैटर्न और सैम्पल पैकेट है उसमें हम क्या क्या भेज सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास कंटेन बोनाफाइड ट्रेड पैटर्न्स और सैम्पल्स ऑफ मर्चेंडीज। तो उसमें कोई भी हमारे पास बोनाफाइड वो प्रमाणित ट्रेड पैटर्न या फिर हमारे पास कोई भी सामान है उसका नमूना भेज सकते हैं, पर not having any saleable value with और विदाउट एनी मैटर। तो उसमें ऐसी चीज़ नहीं भेजेंगे जिसकी कोई प्राइस वैल्यू हो जो बेचने के लिए भेजी गई हो। सिर्फ उसमें कोई भी सैंपल भेज सकते हैं, कोई भी नमूना भेज सकते हैं किसी भी चीज़ का, पर वो बेचने के लिए नहीं होना चाहिए। No writing upon in pattern और सैम्पल पैकेट। तो उसके ऊपर या उसके अंदर कुछ भी लिखा हुआ नहीं होना चाहिए एक्सेप्ट पर इसमें कुछ केसेस में शूट है, जैसे हम उस पर नाम एंड एड्रेस ऑफ सेंडर, तो उसमें नाम और जो भी उसका पता होगा सेंडर का वो लिख सकते हैं। Name and address of addressee, जिसको भेजा उसका नाम पता लिख सकते हैं। ये ट्रेड मार्क हो सकता है या नंबर प्राइस हो सकता है या इंडिकेशंस हो सकती हैं वेट साइज़ और क्वांटिटी की।
नेक्स्ट है हमारे पास objects of natural history dried और रिसर्व्ड एनिमल्स एंड प्लांट्स। तो कोई भी हमारे पास सूखे प्लांट्स हैं या फिर हमारे पास रिजर्व्ड एनिमल्स हैं, जो भी रिजर्व करके रखे हुए एनिमल्स हैं, या कुछ भी जियोलॉजिकल स्पेसिमन है, जो भी हमारे भूवैज्ञानिक नमूने हैं, या फिर कोई इनसे रिलेटेड कोई भी ऑब्जेक्ट, तो वो भी अलो नहीं है, वो भी हम सैंपल और पैटर्न पैकेट्स के थ्रू नहीं भेज सकते हैं। DG prescribe every packet pattern और packet having contents of a specified nature. तो जो हमारा डायरेक्टर जनरल है वो जो भी उसके अंदर कंटेंट्स भेज सकते हैं उनका जो नेचर होगा वो स्पेसिफाई करेगा। नेक्स्ट है हमारे पास साइज़ एंड वेट। जो भी हमारा सैंपल और पैटर्न पैकेट होगा उसका जो मैक्सिमम साइज़ है वो कितना हो सकता है, टू किलोग्राम्स। और size same as book packet, जो हमने बुक पैकेट के साइजेस पढ़े थे वो सेम जो हमारा सैंपल और पैटर्न पैकेट है उसके लिए भी वही अप्लाई होंगे। नेक्स्ट हमारे पास पैकिंग। तो जो हमारा पैटर्न और सैंपल और पैटर्न पैकेट है उसकी हम पैकिंग कैसे करेंगे, must posted without a cover और with the cover open at both ends. तो जो उसका कवर उसको बिना कवर के भेजेंगे, अगर कवर का यूज़ किया है तो वो कवर दोनों तरफ से खुला होना चाहिए। और इन अनफास्टेंड एनवलप और with other cover easily removed, या फिर जो कब एनवलप बांधा गया है जो एनवलप होगा उसे बांधना नहीं चाहिए, या फिर जो कवर होगा वो ईजिली रिमूव हो जाए, आसानी से उसे निकाला जाए, अगर कोई इंस्पेक्शन वगैरह करनी, एग्जामिनेशन वगैरह करनी हो तो ईजी आसानी से निकल जाए। Samples of seeds, drugs and other articles which can not sent in unfastened cover. तो अगर जो हमारे बीजों के सैंपल हैं या कोई दवाइयों के सैंपल हैं या फिर कोई अन्य आर्टिकल है तो वो भी हम उसे भी हम अनफास्टेंड मतलब उसे भी हम ऐसे नहीं भेज सकते हैं कि उसका कवर खुला हो। सेंट एनक्लोज्ड इन बॉक्सेस और बैग्स, तो उसे जो हमारे बॉक्सेस होंगे या बैग्स होंगे उनमें बांधना चाहिए। Also enclosed in air tight glass when necessary, तो उन्हें एयर टाइट ग्लासेस में भेज सकते हैं जब भी ज़रूरत हो। Full signature and address of sender, तो जो भेजने वाला होगा उसका फुल सिग्नेचर और एड्रेस लिखा होगा। ग्लास और other fragile material must be securely packed, जो हमारे ग्लास होंगे या टूटने वाला मटेरियल कुछ भी होगा उसे अच्छे से बांधना चाहिए, सेफ्टी के साथ बांधना चाहिए। In boxes of metal, wood और स्ट्रॉन्ग कवर, तो उन्हें हम बॉक्सेस जो हमारे धातुओं के बॉक्सेस होते हैं उनमें या लकड़ी के बॉक्सेस होते हैं या फिर स्ट्रॉन्ग कवर में उन्हें बांध कर भेजेंगे। Liquids, oils, substances which easily liquefy must enclosed in special boxes of metal, strong wood और स्ट्रॉन्ग कार्डबोर्ड। तो जैसे हमारे कोई भी आ, आ, ऐसे आर्टिकल्स भेजने हैं हमने जो लिक्विड हो या फिर ऑयल हो या फिर ऐसे आर्टिकल जो आसानी से लिक्विफाई हो जाएं, आसानी से उनका लिक्विड बन जाए, तो उन्हें भेजेंगे तो उन्हें हम मेटल या किसी स्ट्रॉन्ग वुड या फिर स्ट्रॉन्ग कार्डबोर्ड में रखकर भेजेंगे। Having sawdust, cotton, spongy material in sufficient quantity to absorb liquid. और उसके साथ साथ में हम रेत रखेंगे या कॉटन या कुछ भी ऐसा मटेरियल है जो उनको आसानी से सोख ले, अगर वो कहीं रास्ते में टूट जाए या कहीं से लीक हो जाए तो वो आसानी से उसे अब्जॉर्ब कर ले। नेक्स्ट है हमारे पास fatty substances not easy easily liquefied. तो ऐसे सब्सटेंसेस जो आसानी से लिक्विफाइड नहीं होते, जैसे हमारे पास सोप्स हैं या कुछ और हैं, रेसिन्स हैं, तो इसमें must enclose in inner cover with which must placed inside boxes of wood, metal, strong and thicker leather. तो ऐसे सब्सटेंसेस उन्हें एक इनर कवर में रखना चाहिए, मतलब उसके अंदर एक कवर होगा, उसके बाहर का जो होगा वो वुड का या मेटल का या कोई भी स्ट्रॉन्ग या थिकर लीथर का कोई भी बॉक्स हो सकता है। पहले उसको पहले कवर में रखेंगे, उसको इनर कवर बोलेंगे, फिर उसको आउटर कवर में रखेंगे जो वुड, मेटल या स्ट्रॉन्ग या कुछ ऐसा लीथर का हो सकता है। ड्राई पाउडर्स, अगर हमने कुछ सूखे पाउडर्स भेजने हैं, placed in cardboard boxes enclosed in bag और लिनन। तो ये लिनन भी एक किस्म का बैग होता है, तो ऐसे में अगर हमारे पास कोई ड्राई पाउडर है तो हम उसे कार्डबोर्ड बॉक्सेस में रखेंगे और उसको या लिनन के बैग्स में डालकर भेजेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास penalty for breach of condition. So अगर कोई भी जो इन कंडीशंस का उल्लंघन करते हैं तो क्या होगा, anything against conditions charge on delivery with letter और पार्सल पोस्टेज। तो अगर इन कंडीशंस के जो भी हमने ऊपर कंडीशंस पढ़ी, अगर इनके अगेंस्ट है, अगर इनके खिलाफ है, तो जो जब उसकी डिलीवरी होगी तो वो पार्सल पोस्टेज या लेटर की तरह चार्ज किए जाएंगे, उसके जो चार्जेस होंगे इस तरह लिए जाएंगे। According to clause 133 if not packed in manner, तो हमने जो भी क्लोज 133 में जितने भी हमने नियम पढ़े, जितने भी उसको पैक करने के नियम पढ़े हैं, उसके अगर अगेंस्ट है तो वो उसे नहीं भेजा जाएगा, उसे फॉरवर्ड नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास pre payment of postage in cash in certain post office authorised by head of circle. तो डाक का नक डाक का पूर्व नकद भुगतान, तो इसमें कौन ऑथराइज करता है, इसका ऑथराइज्ड जो है ऑफिसर कौन है, वो हेड ऑफ सर्कल ऑथराइज कर सकता है। फॉर फर्म्स और persons posting large number of unregistered packets minimum 500 at a time. तो ये होता है किसके लिए, ऐसी फर्म्स और कंपनीज के लिए जो बड़ी संख्या में अनरजिस्टर्ड पैकेट्स को भेजती है, पाँच पाँच सौ से एट ए टाइम, मतलब 500 एक ही बार में। For this facility ascertained from nearest principal post office और writing to the head of circle direct. तो जो हमारी pre payment of postage in cash की फैसिलिटी है, इसके लिए हम हमारे जो नज़दीकी प्रिंसिपल पोस्ट ऑफिस है उससे या सीधा हम हेड ऑफ सर्कल को भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट। तो अंध साहित्य पैकेट, जो हमारे, जो भी अंधे व्यक्ति होंगे या जो देख नहीं सकते उनके लिए कोई भी पैकेट भेजना है या उन्होंने भेजना है तो उसके लिए क्या है, एग्जाम्पशन फ्रॉम पोस्टल फ़ी। तो उनके लिए जो भी है, जो पोस्टल फ़ी है वो नहीं लगेगी, वो फ्री है। इसमें रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं लगेगी, fee for acknowledgement, fee for attested copy of receipt, ये सब चीज़ें नहीं लगेंगी। Postage free blind literature packet transmitted by surface, तो ओनली रूट ओनली। तो इसमें क्या है कि जो हमारा फ्री होगा ब्लाइंड लिटरेचर वो सिर्फ सरफेस रूट से भेजा जाएगा। If they are to be sent by air, air mail charges for packet has to be paid. तो अगर तो वो सरफेस रूट से भेजा जाए तब तो उसके लिए कोई चार्जेस नहीं लगेंगे, तब वो फ्री ऑफ कॉस्ट जाएगा। बट अगर उसे एयर मेल से भेजना पड़ेगा तो उसके लिए एयर मेल चार्जेस जो भी होंगे वो देने पड़ेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास contents and conditions of posting. तो इसमें क्या सामग्री भेज सकते हैं और क्या कंडीशंस है वो। Paper of any kind, periodicals, books and letters from or to blind persons in Braille. तो जो हमारे ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट्स हैं वो हम उसमें हम कोई पीरियोडिकल या बुक है या कोई लेटर है भेज रहे हैं तो वो ब्रेली में होना चाहिए। ब्रेली एक लिपि है, उसमें होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास posted in accordance with conditions. Only for the use of blind shall not contain anything communication, writing और प्रिंटिंग। तो इसमें हमारा जो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट है उसमें केवल हम जो हमारे ब्लाइंड जो देख नहीं सकते हैं उनके लिए होना चाहिए, पर उसमें कोई कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए राइटिंग और प्रिंटिंग में। तो उसमें हमारे पास अगर कुछ राइटिंग और प्रिंटिंग में अलो है तो वो क्या है, टाइटल, टेबल ऑफ कंटेंट और इंस्ट्रक्शंस। तो उसमें कोई भी टाइटल या जो भी उसके अंदर है और उसका उन कंटेंट्स का टेबल हो सकता है या कोई भी इंस्ट्रक्शन है तो वो लिख सकते हैं। उसके अलावा कोई भी रिटर्न या प्रिंटिंग कम्युनिकेशन नहीं होगा। Bear outside the inscription literature for blind, तो उसके जो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट होगा उसके बाहर लिखा होगा literature for blind. Written printed name and address of the sender, और उसके साथ हमारे पास लिखा हुआ या प्रिंट किया हुआ उसका नेम और एड्रेस होगा जो भी भेजने वाला उसका लिख सकते हैं। Shall be posted without cover or in open cover at both ends which can be easily removed for purpose of examination. तो इन्हें ऐसे कवर में भेजना चाहिए, या तो इन्हें विदाउट कवर भेजना चाहिए, बिना कवर के भेजना चाहिए, या फिर ऐसे कवर में जो दोनों तरफ से खुला हो, या फिर ईजिली आसानी से निकाला जा सके अगर कोई एग्जामिनेशन करनी पड़े तो।
Weight not more than seven K G, तो हमारा जो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट है उसका जो भार है वो सात किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। Same dimensions as book packet, और जो भी इसके साइज़ या साइज़ वगैरह की कोई भी लिमिट है तो वो हमारे पास जो बुक पैकेट हमने पहले पढ़ा उसके सेम ही है और ब्लाइंड लिटरेचर बुक पैकेट में सेम ही यूज़ होगा। नेक्स्ट है हमारे पास clause number 138, penalty for breach of conditions. तो अगर कोई कंडीशंस का उल्लंघन होता है, if any against law charge on delivery with letter और पार्सल पोस्टेज, तो इन सभी में अगर कोई भी इन सभी जो भी हमने इनकी कंडीशंस पढ़ी इनके अगेंस्ट है तो जब वो डिलीवर किया जाएगा तो वो पार्सल पोस्टेज की तरह या फिर लेटर की तरह जो भी उसमें कम होगा उसकी तरह उसे ट्रीट किया जाएगा, उसके चार्जेस लगेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर। इसमें डेफिनेशन जो हमारी है पोस्ट ऑफिस एक्ट में जो दी गई है, every publication consisting wholly or in a great part of political article relating to thereto or to other current topics with or without advertisement. तो इसमें क्या है हमारे पास कि जो हमारा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर है उसमें क्या हो सकता है कि पूरी तरह से या कुछ एक पार्ट उसमें पॉलिटिकल राजनीति के रिलेटेड हो सकता है, या फिर इसके सिवा या फिर हमारे पास जो भी हमारे करंट टॉपिक्स चल रहे हैं या विद और विदाउट एडवर्टाइजमेंट, तो हमारे करंट टॉपिक्स हो सकते हैं वो बिना एडवर्टाइजमेंट के और एडवर्टाइजमेंट के साथ। कंडीशन क्या है, publish at intervals of not more than thirty one days. तो इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बार बार आता है कि हमारा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर है कितने दिन में पब्लिश होना चाहिए, तो publish at interval not more than thirty one, तो इकतीस दिन के भीतर वो पब्लिश होना चाहिए। It has a bonafide list of subscriber, प्रमाणित सब्सक्राइबर है उसकी लिस्ट होगी। नेक्स्ट है हमारे पास any registered newspaper which a document of any below description treated as book packet. तो ये हम जो नीचे पढ़ रहे हैं, अब इसमें अगर कोई भी इन सब में इनमें से कुछ भी है रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के साथ भेजा है, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर में भेजा है, तो उसे बुक पैकेट की तरह ट्रीट किया जाएगा। तो जैसे advertisement sheet for an advice advertiser, तो अगर कोई भी उसमें एडवर्टाइजमेंट है जो एडवर्टाइज़र के लिए भेजी है, या एडवर्टाइजमेंट कंटेन प्रोस्पेक्टेड भी prospectus with application form, तो कोई भी प्रोस्पेक्टस है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, या डायरेक्ट कोई भी पर्सनल कम्युनिकेशन संचार है कोई भी डायरेक्ट, तो उन सभी कंडीशंस में उसे बुक पैकेट की तरह ट्रीट किया जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास conditions, newspaper registered at office of superintendent और senior superintendent of post office in the postal division in which it is published and posted in at concessional rates during its registration period. तो इसमें क्या है कि जब भी हमारा कोई भी जो मान लो हमारा जो भी न्यूज़पेपर है वो पब्लिश करना है या पोस्ट करना है, तो वो जहाँ से भी होता है, ठीक है, वहाँ का जो भी लोकल सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट होगा वहाँ के डिवीज़न का, उसके ऑफिस में वो रजिस्टर हो रजिस्टर्ड होना चाहिए, वो न्यूज़पेपर रजिस्टर्ड होगा। नेक्स्ट है हमारे पास application for first registration consist.
तो जब भी हम मान लो कि आपको कोई जो भी अखबार है, न्यूज़पेपर है, आपको पब्लिश या पोस्ट करना है, तो उसके लिए जब आप फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन दोगे तो क्या-क्या दोगे उसके साथ, two copies of latest issue of newspaper, तो हाल ही में छपी हुई दो कॉपीज़ देंगे आप न्यूज़पेपर की। सर्टिफिकेट फ्रॉम दी प्रेसिडेंसी और sub divisional magistrate of local jurisdiction the news newspaper printed. तो जहाँ पे हमारा लोकल न्यूज़पेपर जो भी जहाँ पे प्रिंट होता है तो वहाँ का जो भी लोकल प्रेसिडेंसी या सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट होगा उसके द्वारा एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जिसमें डिक्लेरेशन होगी सेक्शन फाइव के under press and registration of book act 1867 के अंडर वो डिक्लेयर करके एक सर्टिफिकेट देगा। नेक्स्ट है हमारे पास newspaper shall be transmitted by post as registered newspaper from place of publication and also any other place with the transmission of superintendent of senior superintendent. तो इसमें क्या है, जो हमारा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर है वो कहाँ से भेज सकते हैं उसको, जहाँ पे वो छपता है, जहाँ पे वो पब्लिश होता है, या फिर किसी और जगह से भी भेज सकते हैं, पर किसकी परमिशन के साथ, किसकी आज्ञा के साथ, तो सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट रिटर्न में इस चीज़ के लिए परमिशन देगा। Full postage shall be prepaid exempted pre payment of postage under clause 143। तो हम आगे पढ़ेंगे 143 नंबर क्लोज, उसमें आपको बताएंगे। नेक्स्ट हमारे पास print any convenient place either on first and last page registered follow by registration number of numbers assigned by superintendent of post office. तो जो हमारा फर्स्ट और लास्ट पेज होगा उस पर रजिस्टर्ड लिखा होगा, और जो भी उसके आगे जो भी हमें सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट ने जो भी नंबर असाइन किया होगा, रजिस्ट्रेशन का नंबर असाइन किया होगा, वो उसके साथ लिखेंगे। Dates of months may be specified by superintendent और सीनियर सुपरिटेंडेंट। तो जो भी उसकी पब्लिश की या पोस्टिंग की डेट्स होंगी वो कौन डिसाइड करेगा, वो सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट डिसाइड करेगा। Clear notice of three days given by clear notice of three days given by post master in case any change date days of posting. तो जो हमारा अगर उसमें मान लो कि आपको जो भी डेट्स दी हुई हैं सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट ने, तो अगर आपको उनमें कोई चेंज करनी है तो आप तीन दिन पहले एक उसके लिए नोटिस दोगे पोस्ट मास्टर को। These days three days notice may be waived by the superintendent और सीनियर सुपरिटेंडेंट। तो जो हमारा सुपरिटेंडेंट है या सीनियर सुपरिटेंडेंट है वो इस चीज़ के लिए आपको छूट दे सकता है कि आप उसके नोटिस भेजो या ना भेजो, चाहे एक दिन पहले भेजो, वो कर देगा। Every copy of bundle, every copy और bundle of copies of newspaper posted without a cover और रैपर और cover open from both ends which can easily removed. तो जो भी हमारा, अ, अगर मान लो कोई भी रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की कॉपी है या बंडल है, तो उसको जब भेजेंगे उसको बिना किसी कवर के भेजेंगे, ठीक है, उस पर उसको किसी कवर में डाल के नहीं भेजेंगे। और ना ही उ-, अगर तो मान लो कि उसको कवर करना पड़े तो फिर उसके जो दोनों एंड होंगे वो खुले होंगे और, अ, जो आसानी से रिमूव हो सके। तो इससे क्या होगा कि अगर मान लो रास्ते में कहीं उसकी एग्जामिनेशन करनी पड़े तो इसके लिए ऐसा करना पड़ता है, तो आसानी से एग्जामिनेशन कर सके, टाइम वेस्ट ना हो। No word printed on the newspaper after publication और on cover, nor shall anything writing और mark be made on the cover. तो इसमें क्या है कि जब हमारा न्यूज़पेपर छप जाएगा तब उसके बाद आप उस पर कुछ भी लिखेंगे या कुछ भी मार्क नहीं बनाएंगे, except name and address of the addressee. तो इस केस में शूट है कि आप उसके नेम या, अ, जो भी उसका एड्रेस ही है तो उसके एड्रेस के पर कुछ लिख सकते हैं, उसकी जगह पे कुछ कर सकते हैं, बट जो भी अदर, अ, कंडीशंस होगी उसके, अ, जो भी पब्लिश हो गया एक बार तो उसमें आप कोई भी चेंज नहीं करोगे, उसमें कुछ भी लिखोगे नहीं एक्स्ट्रा। नेक्स्ट हमारे पास in case of packets containing more than one copy of newspaper, तो ऐसे पैकेट्स जिनमें एक से ज़्यादा कॉपी हो न्यूज़पेपर की, दी सब्सक्राइबर्स नंबर्स, तो उस पर, अ, वो जो हमारा न्यूज़पेपर है वो कितने बंदों को जाएगा, कितने, अ, जनों को जाएगा, तो उसके नंबर्स लिख सकते हैं। Name and address of the newspaper, तो, अ, जो भी उसका एड्रेस होगा वो लिख सकते हैं, जो सेंड भे-, भेजने वाला होगा या सेंडर होगा उसका address. Impression containing words marked copy, ये भी लिख सकते हैं। In case of press packet addressed to railway book stall और recognised agent on the line the description. तो इसमें क्या है, अ, अगर कोई हमारा प्रेस पैकेट है, हम प्रेस पैकेट के बारे में भी पढ़ेंगे आगे डिटेल से कि क्या होता है, अ, तो अगर मान लो किसी भी रेलवे बुक स्टॉल को, अ, भेजा गया है या किसी रिकॉग्नाइज एजेंट को भेजा गया है, तो डायरेक्शन के तौर पर उस पर एक लाइन लिख सकते हैं, to be delivered direct from mail van. Next है हमारे पास no paper और thing enclosed with any such newspaper other than extra और supplement specified in clause 139। तो हम आगे पढ़ेंगे जो हमने पीछे पढ़ा क्लोज नंबर 139 कि जो हमारा न्यू-, न्यूज़पेपर होगा उसके साथ हम कोई एक्स्ट्रा पेपर नहीं लगाएंगे या कोई और चीज़ उसके साथ अनक्लोज नहीं करेंगे। Registration number not print on the wrapper, जो हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो सिर्फ न्यूज़पेपर पर ही छपेगा, पर जो उसका जो रैपर होगा, मान लो अपने अगर रैपर आपको यूज़ करना पड़ा है तो आप उस पर नहीं छापेंगे उसको। First registration remain in force till thirty first December of calendar year. तो जो हमारी एक बार रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन हो गई तो वो कब तक लागू रहेगी, कब तक उसकी, अ, वैलिडिटी होगी, तो, अ, थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो भी हमारा कैलेंडर ईयर होगा उसकी 31 दिसंबर तक वो रहेगी। Every subsequent renewal of registration remain in force for one calendar year. तो इसके अलावा जो भी हमारी रजिस्ट्रेशन है वो एक साल के लिए वैलिड रहेगी।
नेक्स्ट क्लोज हमारे पास one four one procedure for registration. जो हमारा न्यूज़पेपर पब्लिश करने के लिए उसके लिए हमें रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ती है कि मान लो अगर आपने कोई भी न्यूज़पेपर पब्लिश करना है या पोस्ट करना है उसके लिए एक रजिस्ट्रेशन होती है, तो उसका प्रोसीजर क्या है, वो रजिस्ट्रेशन कैसे करवाएंगे। The proprietor, manager, publisher of newspaper registration for such newspaper should address to head of division. तो इसके लिए जो रजिस्ट्रेशन करता है वो कौन करता है, हेड ऑफ डिवीज़न। तो जो उसका मालिक होगा, मैनेजर होगा या पब्लिशर और न्यूज़पेपर का जो भी होगा वो हेड ऑफ सर्कल के साथ संपर्क करेगा। Where the newspaper is published. तो जहाँ पे भी हमारा न्यूज़पेपर पब्लिश होता है उसके रिलेटेड जहाँ भी जो भी उसका हेड ऑफ डिवीज़न है वहाँ का क्षेत्रीय जो भी हेड ऑफ डिवीज़न होगा, सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट होगा, उसके साथ वो संपर्क करेगा। Furnish printed form of application by post office should fill and return at same time copy of newspaper. तो वो पोस्ट ऑफिस जो होगा उसको एक फॉर्म देगा फिल करने के लिए, और वो जो भी उसके साथ पार्टिकुलर चाहिए, उसके साथ जो भी चीज़ें चाहिए वो सारी प्रोवाइड करेगा। Head of division application with copy of newspaper. तो जो वो एप्लीकेशन भेजेगा उसके साथ वो न्यूज़पेपर की कॉपी भेजेगा। Satisfy him that newspaper is accordance with rules. तो जो हमारा हेड ऑफ डिवीज़न होगा वो सेटिस्फाई होना चाहिए इस चीज़ के साथ ये जो न्यूज़पेपर छप रहा है वो रूल के हिसाब से ही है। When application is accepted, head of division assist assign the newspaper और रजिस्ट्रेशन नंबर। तो जब हमारा जो भी हेड ऑफ डिवीज़न, सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट जो भी होगा वो सेटिस्फाई हो जाएगा इस बात के साथ कि जो भी न्यूज़पेपर छप रहा है वो रूल्स के अकॉर्डेंस है, रूल के हिसाब से ही है, तो उस जो एप्लीकेशन होगी वो एक्सेप्ट कर ली जाएगी। और जो हेड ऑफ डिवीज़न है, जो भी सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट होगा, वो रजिस्ट्रेशन नंबर उसको एक प्रोवाइड करवा देगा। Registration number, initial number of postal circle prefixed. तो इसमें जो हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उसमें हमारा जो पोस्टल सर्कल होगा उसका नंबर परफिक्स होगा। And communicate this number to proprietor, manager और पब्लिशर। और जो हमारा जो भी उसको नंबर असाइन किया जाएगा वो उसको जो भी उसका मालिक या मैनेजर, पब्लिशर जो भी होगा उसको वो दे दिया जाएगा। Written notice to renew registration of registered newspaper. तो जो हमारा न्यूज़पेपर होता है उसकी रजिस्ट्रेशन के लिए एक नोटिस भेजा जाएगा one month before expiry of period of registration. तो जो हमारी रजिस्ट्रेशन होगी उसकी एक्सपायरी डेट मतलब उसके ख़त्म होने के एक महीना पहले। No fees shall be payable for registration. और हमारी जो रजिस्ट्रेशन होगी उसके लिए कोई फ़ीस नहीं देनी होगी। If no not duly renewed और has been cancelled it will not be accepted for transmission at concessional rates. तो अगर हमारा जो लाइसेंस है वो रिन्यू नहीं करवाया है या कैंसिल हो गया है तो जो हमारी जो भी ट्रांसमिशन के लिए जो भी कंसेशन मिलता है, जो भी न्यूज़पेपर भेजने पर हमें कंसेशन रेट मिलता है तो वो नहीं मिलेगा।
No prohibition against transmission by post either singly otherwise at the rate of book packet charges. तो किंतु उसमें ये है कि हमारा न्यूज़पेपर अगर मान लो कि कंसेशनल रेट नहीं भेज रहा है, मिल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उसे भेज नहीं सकते, उसको भेज सकते हैं, बट जो उसके ऊपर चार्जेस लगेंगे वो बुक पैकेट के चार्जेस लगेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास renewable and termination of registration. तो इसमें क्या है हमारे पास एप्लीकेशन फॉर रिन्यूएबल। तो ऐसे है कि जब हम उसको रिन्यू करवाते हैं या जो हमारा रजिस्ट्रेशन है वो ख़त्म हो जाती है, तो ऐसे उसके साथ उसके बाद क्या करना पड़ता है, एप्लीकेशन फॉर रिन्यूएबल। तो उसके नवीकरण के लिए एक एप्लीकेशन भेजनी पड़ती है, reach the officer concerned at least one month before the date of expiry. तो एप्लीकेशन वो है, जो भी एप्लीकेशन भेजेंगे वो जो ऑफिसर होगा कंसर्न उसके साथ जो भी जिसने भी उसको रिन्यू करना होगा उसको कम से कम एक्सपायर होने से एक मंथ पहले पहुंच जानी चाहिए। Application consist two copies of latest issue of newspaper. और जो एप्लीकेशन होगी उसके साथ उसकी जो हमारा न्यूज़पेपर होगा उसकी लेटेस्ट जो अभी अभी छपी हुई दो कॉपीज होंगी न्यूज़पेपर की। Late fees five रुपये charge, application received later than last day of the calendar month. तो इसमें है कि अगर वो जो हमारा कैलेंडर डे का लास्ट मंथ है, मान लो कि अभी एक महीना पहले एप्लीकेशन तो पहुंच गई, किंतु एप्लीकेशन तब पहुंची कि जब जो हमारा कैलेंडर मंथ है उसका लास्ट ही डे है, तो वो पाँच रुपये से चार्ज, उसके जो पाँच रुपये चार्जेस लेट फीस चार्जेस लग जाएंगे। Renewal in all classes granted only when superintendent and super senior superintendent satisfied. तो सभी क्लासेस जो भी हमारी रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के लिए जो भी रजिस्ट्रेशन होगी वो तभी रिन्यू होगी जब हमारा सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट जो भी लोकल होगा वो सेटिस्फाई हो जाएगा कि हाँ ठीक है, वो जो रजिस्ट्रेशन है वो रिन्यू होनी चाहिए, जो न्यूज़पेपर छप रही है वो अकॉर्डिंग टू रूल्स है और सब सब कुछ ठीक है, तब वो उसके लिए रिन्यूएबल करेगा, जो भी लाइसेंस होगा उसको रिन्यू कर देगा। In case previous registration expire before registration, तो मान लो कि आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई और जो पुरानी रजिस्ट्रेशन है वो एक्सपायर हो गई, देन जो paper shall be prepaid at book packet rate. तो ऐसी स्थिति में जो हमारे न्यूज़पेपर होंगे वो उन पर बुक पैकेट चार्जेस जो भी होंगे वो लगेंगे। In case application received after date of expiry, तो हम अगर कोई जो एप्लीकेशन है वो एक्सपायरी डेट के बाद मिलती है तो ट्रीटेड एज फ्रेश एप्लीकेशन, तो उसको जैसे पहली एप्लीकेशन भेजी है, पहली बार एप्लीकेशन भेजी है वैसे ट्रीट किया जाएगा। Superintendent and senior superintendent can cancel और refuse the registration of newspaper registration. तो जो हमारे सुपरिटेंडेंट और सीनियर सुपरिटेंडेंट हैं उनके पास ये अधिकार है कि वो जो रजिस्ट्रेशन है न्यूज़पेपर की उसको कैंसिल भी कर सकते हैं, उसके लिए मना भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास clause number 143, packets of newspapers. Newspapers posted in letter boxes not admissible to reduce postage. तो अगर हमने कोई भी न्यूज़पेपर है जो उसे लेटर बॉक्स में पोस्ट कर दिया है तो वो अपने कंसेशन जो भी उसके लिए कंसेशन मिलता है, अगर रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के लिए जो भी कंसेशन रेट मिलेगा वो नहीं मिल पाएगा उसे, वो उसे उसके लिए वो पात्र नहीं होगा, उस उस चीज़ का वो पात्र नहीं होगा। Packet containing more than one copy of same issue of a registered newspaper. तो पैकेट ऑफ न्यूज़पेपर होता क्या है? पैकेट कंटेनिंग, ऐसा पैकेट जिसमें एक से ज़्यादा सेम इशू की, मतलब एक ही किस्म के न्यूज़पेपर, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर हो, तब उसे हम पैकेट ऑफ न्यूज़पेपर कहते हैं। Each packet contain only copy of same registered newspaper और सेम डेट। तो जो प्रत्येक पैकेट होगा, जो भी पैकेट्स और रजिस्टर्ड पैकेट ऑफ न्यूज़पेपर होंगे, उनमें जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर होंगे वो सेम डेट के होंगे। ये नहीं कि अलग अलग डेट के होंगे, एक आज का एक दूसरा पिछले कल का हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। और वो सेम होने चाहिए। ये भी नहीं है कि एक आ, आ, किसी और चीज़ का है, किसी और चीज़ का है, ऐसे भी नहीं होने चाहिए। वो सेम होने चाहिए और सेम डेट के होने चाहिए। Posted in same post offices on same fixed days as in the case of single copy of that newspaper shall be addressed to local agent at registered newspaper. तो यहाँ पे क्या है हमारा कि अगर कोई भी हमने single copy of registered newspaper है हमारे पास, अगर हमने किसी भी लोकल एजेंट को भेजनी है तो उसके लिए पोस्ट ऑफिस में जो भी डेज है वो फिक्स किए होते हैं कि उन्हीं डेज में भेजी जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास the packets not deliver to addressee's house handed over to addressee at the office of destination. और जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के पैकेट होंगे वो एड्रेसी को उसके घर पर नहीं दिए जाएंगे, उसको उसको जो पोस्ट ऑफिस होगा वहीं पे उसको हैंड ओवर किए जाएंगे जहाँ पे वो भेजे गए हैं। नेक्स्ट हमारे पास proprietor, manager, publisher shall communicate to office of posting name, address of every local agent, name of post office of destination, railway mail service section. तो जो हमारा मालिक होगा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर जहाँ पे पब्लिश होता है वहाँ का मालिक या मैनेजर, पब्लिशर जो भी है वो जो भी उसका पोस्ट जहाँ से वो भेजता है, जहाँ से वो पोस्ट करता है रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर को, और या जो उसके name and address of the e every local agent, तो जो वो वहाँ पे जो भी उसके जो भी लोकल एजेंट हो गया उसका नाम और एड्रेस बताएगा। Name of post post office of destination, जहाँ उसका गंतव्य कार्यालय होगा उसका पता बताएगा। रेलवे मेल सर्विस सेक्शन इसका पता बताएगा अगर वो रेलवे मेल सर्विस के लिए भेजे गए हैं। नेक्स्ट है हमारे पास the addressee of his agent और his agent call to take delivery of packets at the window post office, mail office और फ्रॉम आरएमएस वैन।
तो जो एड्रेस ही होगा या उसका एजेंट होगा, जो भी जिसके पते पर भेजे गए होंगे या उसका जो भी एजेंट होगा, उसे डिलीवरी के लिए बुलाया जाएगा और उसकी जो भी पोस्ट ऑफिस विंडो पर डिलीवरी की जाएगी या मेल ऑफिस या रेलवे मेल सर्विस वैन जहाँ से भी उसकी डिलीवरी होगी वहाँ पे ही उसकी डिलीवरी की जाएगी, उसको घर पे नहीं दी जाएगी, उसको डिलीवरी के लिए वहीं बुलाया जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the sender of packet indicate on the packet to be delivered at window. तो जो सेंडर होगा वो पैकेट पर इंडिकेशन देगा, उस पर एक इंडिकेट कर देगा कि टू बी डिलीवर, ऐसा लिख देगा वो to be delivered at window. In places where post box system is in force no article deliver at the window of post office. तो ऐसी स्थिति में जहाँ पोस्ट बॉक्स सिस्टम नहीं है और जहाँ पे पोस्ट बॉक्स सिस्टम है बट जो हमारी विंडो डिलीवरी है वो नहीं है, तो ऐसी स्थिति में will be deliver through local agents, तो जो भी लोकल एजेंट्स होंगे उनके थ्रू डिलीवरी हो जाएगी। नेक्स्ट है हमारे पास posting of newspaper without pre payment of postage. तो हम जो posting of newspaper without payment postage, इसका मतलब है कि नकद में पूरा भुगतान की जो भी उसका भुगतान है वो पहले नहीं किया जाएगा। ऐसी स्थिति में post a large number of papers, post their paper without affixing postage stamps under the scheme. तो ऐसी मतलब ऐसे कब हो सकता है कि अगर वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पेपर जो है उनको पोस्ट करता है तो उसके लिए एक स्कीम है। तो कौन सी स्कीम है वो? Only for registered newspaper which publish at interval not more than thirty one days. तो ऐसे newspaper pre payment of postage मतलब उनका पूरा में भुगतान नहीं किया गया जाएगा, तो उसके लिए क्या है कि वो इकतीस दिन के भीतर छपने चाहिए। उनकी जो पब्लिशन है पब्लिकेशन है वो थर्टी वन डेज से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, थर्टी डेज के थर्टी वन डेज के अंदर हो जानी चाहिए। And post five hundred copies at a time, और वो एक ही साथ में एक ही बार में पाँच सौ कॉपीज जो भी न्यूज़ रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर होगा उसकी भेजेगा। Those newspaper which carry stamps of five paise only under this facility hundred copies minimum. और ऐसे न्यूज़पेपर जिन पर पाँच पैसे की स्टैम्प ही लगी है, तो ऐसी स्थिति में जो भी ऐसी फैसिलिटी के लिए सौ कॉपीज़ एक साथ पोस्ट करनी पड़ती हैं। नेक्स्ट हमारे पास apply to head of circle for licence furnishing the following particulars. तो जो हमारा लाइसेंस है इसके लिए जो भी रजिस्ट्रेशन लाइसेंस है उसके लिए हेड ऑफ सर्कल को अप्लाई करना पड़ता है। उसके साथ साथ हमें क्या देना पड़ता है, the average number of single copy of newspaper packets containing more than one copy of newspaper. तो ये सारी चीज़ें बतानी पड़ती हैं। Average weight single copy of newspaper packet containing more than one copy of newspaper. Postage payable on, इसके लिए भी ये सेम ही है, single copy of newspaper packet containing more than one copy of newspaper. Total amount of average postage on all papers. तो ये सब चीज़ें जो पढ़ रहे हैं हम, ये अगर उसका लाइसेंस लेना है, हमें रजिस्ट्रेशन का लाइसेंस लेना है तो हेड ऑफ सर्कल को बतानी पड़ती हैं, फॉर्म में फिलअप करनी पड़ती हैं। Number of days in a month on which the papers would be posted. तो उसमें बताया जाएगा कि कौन कौन से डेज में जो मंथ के कौन कौन से डेज में जो पेपर होगा वो पोस्ट किया जाएगा। Head of postal circle calculate postal postage total postage payable by registered newspaper in a month. तो जो हेड ऑफ सर्कल है वो क्या कैलकुलेट करेगा कि टोटल पोस्टेज पेबल कितना है एक मंथ में। Amount of security may be deposit in cash in post office saving security deposit amount national saving certificate. तो इसमें क्या है कि जो भी पहले तो वो जो हेड ऑफ सर्कल होगा वो कैलकुलेट करेगा कि एक मंथ में कितना टोटल पोस्टल पोस्टेज पेबल हो गया है। उसके बाद जो भी अमाउंट होगा वो जो भी सिक्योरिटी के रूप में वो डिपॉजिट करेगा, जो भी सेंडर होगा, जो भी प्रोपिएटर होगा या पब्लिशर होगा इन पोस्ट ऑफिस सेविंग्स, या तो पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट में या सिक्योरिटी डिपॉजिट अकाउंट में या नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के रूप में वो डिपॉजिट करेगा। गारंटी फ्रॉम एसबीआई और बैंक नेशनलाइज बाय गवर्नमेंट, तो या तो वो गारंटी देगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की या कोई भी ऐसा बैंक जो गवर्नमेंट द्वारा नेशनलाइज्ड है। The postage due on all postage bill adjust twice in a month. तो जो भी जो मान लो कि वो अब वो बिना पूरा भुगतान किए हुए कि पोस्ट कर रहा है, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर भेज रहा है, तो ऐसी स्थिति में जो उसका पोस्टेज ड्यू होगा वो महीने में दो बार एडजस्ट किया जाएगा, उसको दो बार पे करना पड़ेगा, ठीक है। एक तो पहले हमारे पास sixteen for posting between first and fifteenth of the month. तो जो भी हमने न्यूज़पेपर एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक भेजे हैं उनके लिए उनके लिए वो जो भी पे करेगा वो सोलह तारीख को करेगा, और जो उसके बाद सोलह से लेके हमारी जो भी मंथ के एंड की लास्ट डेट होगी उसके तक के जो भी होंगे उसके लिए वो पहले अगले महीने की जो पहली तारीख आएगी उसको वो उसके लिए उस तारीख को वो पे करेगा। After deposit amount of security a licence bill be issued by head of circle under following conditions. तो उसके बाद जब वो डिपॉजिट कर देगा अमाउंट, तो उसके बाद जो हेड ऑफ सर्कल होगा वो इन सब कंडीशन जो हम नीचे अब पढ़ रहे हैं नीचे उनके बाद इन कंडीशंस के अंडर वो उसको लाइसेंस इशू करेगा। Newspaper handed at window of post office. जो न्यूज़पेपर होगा वो हमें पोस्ट जो भी उसका पब्लिशर होगा या जो भी होगा वो विंडो पोस्ट ऑफिस पर ही उसे हैंड ओवर करेगा। Licensee should arrange to print licence number along with words licensed to post without pre payment. तो जो भी लाइसेंसी होगा जिसे लाइसेंस मिलेगा वो अरेंज करेगा, क्या अरेंज करेगा वो लेटर जो लाइसेंस नंबर होगा उसको छपाने के लिए जो हमारा न्यूज़पेपर होगा विद वर्ड्स वो क्या वर्ड लिखे होंगे ऊपर, licensed to post without pre payment, कि उसे उसके पास लाइसेंस है प्री पेमेंट मतलब पूरा भुगतान किए बिना पोस्ट करने का। बिलो रजिस्ट्रेशन नंबर, तो उसके नीचे वो रजिस्ट्रेशन नंबर छपा, इन सब चीज़ों का वो छपाने के लिए उसके ऊपर इंतज़ाम करेगा।
Application for renewal made at the same time as application for renewal of registration. तो जब रजिस्ट्रेशन की जाएगी, एप्लीकेशन भेजी जाएगी, तभी बताया जाएगा, तभी डिसाइड कर दिया जाएगा कि उसके जो रिन्यूअल होगा एप्लीकेशन का वो कब होगा। Copies of newspaper should be handed over at the window along with invoice in duplicate. तो जो भी को न्यूज़पेपर भेजेंगे और जो भी वहाँ पे हैंड ओवर करेंगे विंडो पोस्ट ऑफिस पर, तो उसके साथ वो एक इनवाइस भी देगा इन डुप्लीकेट में, डुप्लीकेट एक इनवाइस भी देगा। One copy of invoice after comparing inter entries return to the sender duly signed and date stamped. तो जब वो को इनवाइस में क्या होगा, इनवाइस में जो भी न्यूज़पेपर होंगे उनकी गिनती होगी या उन जो भी उनका हिसाब किताब होगा वो लिखा होगा। तो जब वो इनवाइस प्रेजेंट करेगा तो उसके साथ वो न्यूज़पेपर की कॉपीज़ देगा, तो जो होगा उसके साथ चेक किया जाएगा, इनवाइस को चेक किया जाएगा कि सभी एंट्रीज ठीक है या नहीं। फिर उसके बाद अगर ठीक हुई तो जो सेंडर होगा उसको ड्यूली साइंड और जो डेट स्टैम्प लगा के वो इनवाइस वापस कर दी जाएगी। On the basis of invoices a bill is prepared by post office. जो इनवाइस उसने दी होगी उसके बेस पे अब पोस्ट ऑफिस एक बिल प्रिपेयर कर देगा और R M S office showing total amount of postage payable. और उसमें क्या होगा कि जो भी टोटल पोस्टेज होगा और कितना टोटल पोस्टेज बन गया उसका वो पे करना है उसको। Present presented to the licensee on sixteenth O and first of the each month. और जो एड्रेसी जो भी हमारा लाइसेंसी होगा, जो जिसके पास रजिस्ट्रेशन लाइसेंस होगा, उसको सोलह तारीख को और पहली तारीख को वो बताया जाएगा। क्योंकि हमने जैसे पीछे पढ़ा कि हम, जो भी हमारा एक से लेकर पंद्रह तारीख तक काम होगा वो जो भी पोस्टिंग होगी उसके लिए वो सोलह तारीख को वो एडजस्ट करेंगे बिल। और जो हमारा सोलह तारीख के से लेके एंड एंड का जो भी डे होगा मंथ का, वहाँ तक जो भी पोस्टिंग होगी अगले महीने की एक तारीख को करेंगे। तो ऐसे में उसको दो बार जो सोलह और एक तारीख को उसके जो भी लाइसेंसी होगा उसको वो अमाउंट पे जो भी पेबल होगा वो बताया जाएगा, वो पे करेगा। The payment of bill within seven days और सर्कल can licence. तो इसमें क्या है कि जो हमारा जब अब सोलह तारीख और एक तारीख को उसको बिल बता दिया जाएगा, ठीक है, उसके बाद वो सात दिन के भीतर उस बिल को जमा करेगा, नहीं तो जो सर्कल होगा वो और लाइसेंस को कैंसिल कर देगा। Non payment of a bill, अगर तो जो वो बिल का भुगतान सात के दिन के अंदर कर देता है तब तो ठीक है, अगर नहीं करता है तो वो सर्कल उसका लाइसेंस जो कैंसिल कर देगा। The posting on newspaper without payment of postage immediately be stopped. और जो भी आ, उसकी पोस्टिंग होगी उसके रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर की वो आ, बंद कर दी जाएगी। And licence have been cancel, और उसका लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा।
The head of circle recover the amount due. अब जो जो भी अमाउंट बच गया है अब वो तो रिकवर करना है, तो वो कौन करेगा, head of circle. If necessary take step to recover any amount outstanding under section 12 of India post act 1898। तो जो अगर हेड ऑफ सर्कल जब उसे अमाउंट रिकवर करेगा, अगर ज़रूरत पड़े तो वो उसके अगेंस्ट एक्शन भी ले सकता है, जो हमारा twelfth of India post act 1898 में है। नेक्स्ट हमारे पास the licence on being terminated may be renewed by head of circle. तो जो हमारा जो भी हमारा लाइसेंस है उसे रिन्यू कौन कर सकता है, हेड ऑफ सर्कल, वो चाहे वो टर्मिनेट हो गया हो। If any time found that the security deposit is less than the payment for the recurring that the preceding month. तो ऐसा है कि अगर मान लो कि जो उसने सिक्योरिटी अमाउंट जमा करवाया है, चाहे उसे post office saving bank account में कराया चाहे सिक्योरिटी अकाउंट में करवाया है, अगर मान लो कि ऐसा प्रतीत होता है कभी भी कि वो कम है, क्योंकि पोस्टेज उससे जो भी पोस्टेज वैल्यू है, जो भी जितने की पोस्टेज हो पोस्टिंग हो रही है वो उससे ज़्यादा है और सिक्योरिटी अमाउंट कम है, तो जो लाइसेंस होगा उसको बताया जाएगा, उसको बुलाया जाएगा कि वो जो भी उसका सिक्योरिटी डिपॉजिट है उसको बढ़ा ले। If not increase the security amount, अगर वो सिक्योरिटी अमाउंट नहीं बढ़ाता है तो head of circle cancel the licence. तो हेड ऑफ सर्कल जो भी होगा, सी पी एम जी हमारा होता है हेड ऑफ सर्कल, तो वो उस लाइसेंस को कैंसिल कर देगा। The licence is revocable at discretion of head of circle, he will cancel the licence without assigning any reason. तो अगर जो हेड ऑफ सर्कल है अपने विवेक से वो अगर लाइसेंस कैंसिल करना चाहे तो कोई भी रीज़न बताए बिना वो उसको कैंसिल कर सकता है। If any dispute matter preferred for a decision of director general and his decision is final. तो मान लो यहाँ पे कोई भी डिस्प्यूट हो जाता है, झगड़ा हो जाता है कि नहीं ऐसा होना चाहिए, दूसरा क्या नहीं ऐसा होना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में जो हमारा जो भी मामला होगा उसको डायरेक्टर जनरल को पास कर दिया जाएगा और जो उसका डिसीजन होगा वही फाइनल डिसीजन माना जाएगा।
तो फ्रेंड्स ये था हमारा LECTURE NO. 6, ठीक है। लेक्चर थोड़े ऐसे ही हैं, बोरिंग टाइम मुझे पता है, पर आपके सिलेबस में है तो आपको पढ़ने तो पड़ेंगे, ठीक है। इसके लिए आपको ज़रूरी नहीं है कि हर एक लाइन आपको याद करनी है, आप मेन मेन आप ध्यान से इनको पढ़िए, ध्यान से एक बार दिमाग में बिठा लीजिए कि हाँ अगर ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, अगर इसके लिए कौन से रूल हैं क्या है। आप एक दो बार इसको रिवाइज़ करते रहेंगे तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। आपको बिल्कुल याद नहीं करने क्योंकि आपको सामने ऑप्शंस आएंगी, आपके एग्ज़ाम में आपके पास ऑप्शंस होंगी सामने, आप क्वेश्चन पढ़ें, आपको इतना सा याद करना है, इतना सा पढ़ना है कि जब आप ऑप्शन देखें तो आपको पता चल जाए कि हाँ इसके रिलेटेड यही होगा। तो ऐसे आपको तैयारी करनी है, एक एक लाइन याद करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऐसा तो आप कर नहीं पाएंगे क्योंकि बहुत बड़ा सिलेबस है।
और एग्ज़ाम की डेट भी नज़दीक आ रही है। तो आप और थोड़ा आप रोज़ पढ़ते रहिए और साथ साथ में इनको रिवाइज़ ज़रूर करते रहिए। और मैंने पिछली वीडियो में एक वीडियो बनाई थी जिसमें आपको था कि एम सी क्यू के लिए आप कहाँ से करेंगे, तो उसके लिए मैंने एक ऐप बताई थी, आप वहाँ पे जाके पिछली वीडियो देखें, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं कि कहाँ से आपको एम सी करने हैं, ताकि आपको आपकी तैयारी का पता चल जाए कि आप जो पढ़ रहे हैं आपको कितना याद है और जो एग्ज़ाम आएगा वो कैसा आएगा और आपको कैसे करना है, ठीक है, आपको पता चल जाएगा आपकी तैयारी का। ठीक है फ्रेंड्स, आपके अगले लेक्चर में मिलते हैं। ठीक है, थैंक यू।